BJP अगला Loksabha यानी 2024 का Loksabha चुनाव Rcp Singh को लड़वाने जा रही है और किसके खिलाफ लड़वाएगी तो वो व्यक्ति होंगे बिहार के मौजूदा मुख्यमंत्री nitish Kumar. आरसीपी इतने छोटे फैक्टर कैसे हो सकते हैं? Rcp Singh, देखिए जो बात बिहार की जनता को BJP पिछले आठ सालों में और आरजेडी पिछले सत्रह सालों में समझा नहीं पाई है, वो चीज Rcp Singh के माध्यम से समझाया जा सकता है। Nitish Kumar की अपनी कोई आइडेंटिटी नहीं है, इनका कोई जनाधार नहीं है, Nitish Kumar बिहार में कोई फैक्टर नहीं है और इन सब के ऊपर Nitish Kumar सिर्फ और सिर्फ कुर्सी के ही नेता है। इनके अंदर हिलोर मार रहा है प्रधानमंत्री बनने के लिए, तो इसके लिए प्लॉटिंग ये हर समय करते रहते हैं। BJP Rcp Singh को तैयार कर रही है, तैयार कर रही है कि 24 में आपको टक्कर देना है Nitish Kumar को, और अगर Rcp Singh जमीन पर रह गए अढ़ाई साल तो ये बात भी एकदम ठोक के कहा जा सकता है आदेश जी कि Nitish Kumar को ना सिर्फ ये चैलेंज देंगे बल्कि हार जीत की मोमेंट तक ही पहुंचा सकते हैं चुनाव को।
नमस्कार, आप देख रहे हैं NBC24, मैं हूं आदेशपुरी। बिहार में सत्ता परिवर्तन हुआ, मुख्यमंत्री भले ही Nitish Kumar बने रहे, लेकिन अहम सहयोगी BJP न होकर अब आरजेडी हो गई है और इन सब का विलेन कहा जाए, एक तरह से कैटलिस्ट कहा जाए तो Rcp Singh को बनाया गया कि उनके माध्यम से चिराग मॉडल टू जो है BJP जदयू के साथ अपनाना चाह रही थी। Rcp Singh आपको बता दें कि इस्तीफा भी दे चुके हैं, लगातार मुख्यमंत्री के खिलाफ बयान भी दे रहे हैं, बिहार के दौरा पर भी गए हैं, जा रहे हैं और जदयू को यही नागवार गुजर रही है, उनका बयान और उनका दौरा। सुपौल दौरा को लेकर आपने देखा भी होगा कि विवाद हुआ, नहीं जाने देने की, घुसने देने की धमकी मिली उन्हें। इन सब के बीच में सबसे बड़ा प्रश्न उठता है कि जिस Rcp Singh को लेकर lalan singh या Nitish Kumar या अन्य नेता ये कहते हैं कि नीतीश की बदौलत वो कुछ बन भी गए, चाहे वो राज्यसभा के मेंबर हों या केंद्रीय मंत्री हों, ऐसे में जदयू को Rcp Singh से क्या प्रॉब्लम है? क्या आरसीपी नीतीश के प्रधानमंत्री बनने की राह में रोड़ा बन सकते हैं? इसी मुद्दा पर हम बात करेंगे। हमारे साथ हैं हमारे साथी हैं उदीप्त आर्यन, इन्हीं से हम जानेंगे। उदीप्त, आखिर आरसीपी जब इतना छोटा फैक्टर है तो फिर उनसे प्रॉब्लम ही क्या है कि उनको हम उनका रास्ता रोका जा रहा है, उन पर बयानबाजी की जा रही है, तरह तरह के आरोप लगाए जा रहे हैं।
आदेश जी, हम लोग लगातार इस तरह की चर्चा करते रहते हैं। आप ही खुद बताइए या खुद सोचिए या हमारे दर्शक इस बात को सोचिए कि आरसीपी इतने छोटे फैक्टर कैसे हो सकते हैं? Rcp Singh, देखिए जो बात बिहार की जनता को BJP पिछले आठ सालों में और आरजेडी पिछले सत्रह सालों में समझा नहीं पाई है, वो चीज Rcp Singh के माध्यम से समझाया जा सकता है।
कौन सी बात है? कौन सी बात है?
कौन सी बात है? वही बात बता रहे हैं। देखिए 2005 में जब से सरकार बनी तब से लालू यादव और पूरा राजद कुनबा जो है वो Nitish Kumar के एंटी रहा है, और 2013 में जब से Nitish Kumar गठबंधन तोड़कर एनडीए गठबंधन बाहर हो गए और फिर 15 में लालू यादव के साथ भी चले गए, उसके बाद से BJP मतलब पिछले सात सालों से बिहार की जनता को यही बात ये लोग समझाना चाह रहा है कि nitish kumar की अपनी कोई आइडेंटिटी नहीं है, इनका कोई जनाधार नहीं है, nitish kumar बिहार में कोई फैक्टर नहीं है और इन सब के ऊपर nitish kumar सिर्फ और सिर्फ कुर्सी के ही नेता है। ये बात भाजपा, आपको याद होगा कि 2017 में जब सत्ता पलटफेर हुआ था, जब एनडीए में वापस चले आए थे nitish kumar, उस समय उसके कुछ दिन पहले तक लगातार प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे सुशील मोदी, भाजपा के तमाम नेता ये बात बताना चाह रहे थे, बिहार की जनता को डिलीवर करना चाह रहे थे कि nitish kumar पलटीमार है, nitish kumar धोखेबाज हैं, nitish kumar कभी भी सत्ता के लिए किसी भी स्तर तक कॉम्प्रोमाइज कर सकते हैं। इनका अपना ना कोई प्रिंसिपल है, ना पॉलिटिक्स में कोई नैरेटिव है और ना ही कोई आइडियोलॉजी है। हालांकि समाजवाद की बात करते हैं, कर्पूरी लोहिया की बात करते हैं, लेकिन इनका जो पुराना पिछले अब 20 सालों का इतिहास देखिए तो उसके बाद rcp singh वो फैक्टर बन सकते हैं जो कि बिहार की जनता को इस बात को कन्विंस करे। कैसे? भाई बेनी प्रसाद वर्मा के ये सचिव थे यूपी में, उत्तर प्रदेश में, और वहां से अंठानवे से जो इनकी यारी हुई nitish kumar की, lalan singh उतना क्लोज nitish kumar के रहे हैं लेकिन आरसीपी जितना नहीं रहे हैं। तो कहा जाता है ना कि घर का भेद ही लंका ढाए है। nitish kumar के मित्र से ज्यादा भाई की तरह रहे हैं rcp singh. कारण है कि lalan singh भूमिहार है, rcp singh कुर्मी है और nitish kumar भी वही जाति से आते हैं, स्वजातीय हैं दोनों। तो जो अपनापन, ये देखिए एक प्राकृतिक चीज, एक नैसर्गिक चीज है कि अपनी जाति के प्रति आदमी को आकर्षण होता है और खासकर बिहार में, तमिलनाडु में भी होता है लेकिन बिहार में ज्यादा होता है। तो rcp singh nitish kumar के सारे जुर्मों को, सारे जो आरसीपी टैक्स क्यों आया मार्केट में, आरसीपी टैक्स क्यों आया था, सरकार के जो कुकर्म थे उसको छुपाने के लिए। तो rcp singh अगर बोलेंगे तो पब्लिक सुनेगी। और हमने और आपने ही किया था वो डिस्कशन, सरकार गिरने के एक सप्ताह पहले किया था, जब हमने ये बात बताया था कि rcp singh को बैकअप प्राप्त है BJP का। और अभी जो बयान आ रहे हैं, जो ताजा बयान आ रहा है मार्केट में, जो BJP के नेता कह रहे हैं, जो हमदर्दी दिखा रहे हैं, और rcp singh जो है वो बार-बार मंदिर मठ जा रहे हैं। एक सीनियर जर्नलिस्ट ने लिखा भी था कि चुका मुका बैठे हुए हैं, जो हम लोग काफी, अ, उस पर मतलब व्यंग भी कर रहे थे। ये सब क्या है? BJP अगला Loksabha यानी 2024 का Loksabha चुनाव rcp singh को लड़वाने जा रही है और किसके खिलाफ लड़वाएगी तो वो व्यक्ति होंगे बिहार के मौजूदा मुख्यमंत्री nitish kumar.
nitish kumar के साथ लड़वाएंगे।
हाँ।
कहाँ से? नालंदा से होगा तो क्या लगता है, अगर मानिए ऐसे सिचुएशन ऐसा आता है कि नालंदा से nitish kumar के खिलाफ rcp singh लड़ते हैं, BJP के तरफ से लड़ते हैं, क्या सीन होगा और क्या-क्या होगा उस समय?
देखिए, इ-, वो जो बयान आया था rcp singh का, जिसमें rcp singh ने ये बात कहा था कि हम जहां जन्म लिए वहीं कर्म भी किए, मेरी जन्मस्थली और कर्मस्थली एक है, लेकिन nitish kumar जन्म न-, नालंदा में नहीं लिखती लिए हैं, वो कल्याण बिघा में लिए हैं बख्तियारपुर और कर्म किए हैं नालंदा में। तो वो बाइफर्केशन जो Rcp Singh तैयार किए थे ना, वो उसी दिन मेरे दिमाग में ये बात आया था कि 24 के Loksabha के लिए ये सब किया जा रहा है।
हम्म।
और नालंदा में आप जो पूछ रहे हैं कि नालंदा में क्या सीन बनेगा, देखिए नालंदा जो है वो कुर्मी डोमिनेटेड क्षेत्र है, हालांकि सिर्फ कुर्मी ही नहीं है, लेकिन अति पिछड़ा वहां वोट सबसे ज्यादा है। अब देखिए Nitish Kumar पिछले सत्रह सालों में चुनाव नहीं लड़े हैं, हालांकि चुनाव तो Rcp Singh भी कभी नहीं लड़े हैं, लेकिन Nitish Kumar बिहार के मुख्यमंत्री हैं, Rcp Singh बिहार के मुख्यमंत्री नहीं है।
हम्म।
और नालंदा में इतना काम इसलिए भी करवाया जा रहा है, और अभी देखिएगा अगले ढाई सालों में और तेजी से काम होगा नालंदा में। Nitish Kumar का ये पूरा प्लानिंग है और कई देखिए बहुत शातिर नेता है और राजनीति को समझते हैं, तभी ना भाई बिहार में रहते हुए दिल्ली को पटकनी दे देते हैं, अभी फिर दिए हैं, दिल्ली से भाप नहीं पाया उस चीज को फिर पटकनी दे दिए।
हम्म। हम्म।
तो 2024 के Loksabha के लिए ग्राउंड जो है, आपको याद होगा आदेश जी, आप ही खबर चला रहे थे।
नहीं, पटकनी का बात कर रहे हैं, ए-, एक, एक बार, एक बार और उसमें जोड़ना चाहूँगा कि क्या धोखेबाजी भी तो कहा जा सकता है, और क्या ये धोखेबाजी को नालंदा में साबित कर सकते हैं Rcp Singh की Nitish Kumar धोखेबाज हैं?
देखिए राजनीति में धोखेबाजी शब्द बहुत अच्छा नहीं लगता है। महाराष्ट्र का एग्जाम्पल लीजिए ना आप, महाराष्ट्र में ठाकरे जो है, उद्धव ठाकरे, वो भाजपा के सहारे लड़े चुनाव, सीटें लाए और बाद में अड़ गए कि हम मुख्यमंत्री बनेंगे। उन्होंने धोखा दिया, शरद पवार से हाथ मिलाए, सत्ता में चले गए।
हम्म,
फिर BJP वहां पर तख्ता पलट कर दी। तो ये चलते रहता है राजनीति में।
हम्म,
इसके लिए धोखेबाजी शब्द आम आदमी के लिए होता है, सत्ता में नहीं होता है। इसलिए बिहार में जो हुआ है वो राजनीति था, उसको हम राजनीति मानते हैं।
हम्म।
अब समझिए, आप जो बोल रहे हैं कि आप ही वो खबर चला रहे थे आदेश जी आ, कि लगातार नालंदा के एक एक गांव में Nitish Kumar गए हैं पिछले साल दिसंबर में, मार्च अप्रैल में, माफ, माफ कीजिएगा, मार्च अप्रैल में।
हाँ, दिसंबर नहीं, मार्च अप्रैल।
वो जाने का मतलब क्या था? इनको अगर बिहार के मुख्यमंत्री न है जी, आप, आप गोपालगंज भी चले जाते, आप बक्सर भी चले जाते, आप मोतिहारी का भी एक बार दौरा कर लेते, आप किशनगंज भी हो आते, आप भागलपुर भी चले जाते, कटिहार भी घूम लेते, पूर्णिया डूबा हुआ क्षेत्र घूम लेते, लेकिन नहीं, इनको नालंदा ही जाना था मार्च अप्रैल में।
हम्म,
मैं कह रहा हूं ना कि 2010 के इंडिया टुडे में जो वो जो मैगजीन में छपा था कि भारत के अगले प्रधानमंत्री प्रोजेक्ट होंगे Nitish Kumar, उसी समय से इनके अंदर हिलोर मार रहा है प्रधानमंत्री बनने के लिए।
हम्म,
तो इसके लिए प्लॉटिंग ये हर समय करते रहते हैं। और जो संसदीय बोर्ड से जेडीयू में जो वो पास हुआ था एक प्रपोजल कि पीएम में पीएम मटेरियल, पीएम मटेरियल, सारा काम Nitish Kumar करवाए थे।
हम्म, हम्म,
और उसके बाद नालंदा का यात्रा करना, क्योंकि इनको देखिए, जैसे चुनाव कहां से लड़ेंगे Nitish Kumar, बक्सर से लड़ेंगे तो ये जीतेंगे क्या? बक्सर मेरा क्षेत्र है, वहां सिर्फ BJP ही निकाल सकता है, मोतिहारी आपका क्षेत्र है, कोई दूसरा जीतेगा क्या वहां पे?
हम्म,
असंभव है।
हम्म,
आरजेडी का सीट हो सकता है, कोई कोई भाजपा का सीट हो सकता है, जेडीयू किसी भी सीट पर बिहार में दावा नहीं कर सकती है कि सीट हम जीत जाएंगे।
हम्म, एक
एक नालंदा छोड़ के। तो nitish kumar कभी भी भाई अगर सोचिए ना, अगर ये Loksabha लड़े और Loksabha हार गए फिर क्या गत होगा इनका। इसीलिए बार बार ये नालंदा नालंदा होते रहता है, हमेशा नालंदा का जिक्र होते रहता है। कोई भी दिक्कत हो या बहुत खुश होते हैं तो न-, चले जाते हैं नालंदा। 24 से नालंदा से फाइट करेंगे और BJP RCP Singh को तैयार कर रही है, तैयार कर रही है कि 24 में आपको टक्कर देना है nitish kumar को। और अगर RCP Singh जमीन पर रह गए अढ़ाई साल, तो ये बात भी एकदम ठोक के कहा जा सकता है आदेश जी कि nitish kumar को ना सिर्फ ये चैलेंज देंगे बल्कि हार जीत की मूवमेंट तक ही पहुंचा सकते हैं चुनाव को, RCP Singh अगर काम कर गए तो। देखिए आपका दुखता नब्ज आदेश जी, अब ये, अ, बहुत, अ, नेचुरल चीज है कि मुझको अगर सबसे ज्यादा कोई डैमेज कर सकता है तो वो मेरा सगा भाई डैमेज कर सकता है। आप या दुनिया का कोई भी व्यक्ति हमको उतना डैमेज नहीं कर पाएगा।
हम्म।
nitish kumar का सबसे क्लोज कोई व्यक्ति रहा है तो RCP Singh रहा है। इनके हर कमजोरी को RCP Singh जानते हैं, इसीलिए RCP Singh, और इसमें भी अब तो धीरे धीरे अब तो अमित शाह को भी सफाई देना पड़ा।
लेकिन लेकिन बातें तो निकल के अभी आ रही है कि RCP Singh पर जो ही मामला दर्ज हुआ अंठावन प्लॉट का, और भी मामला खुल सकता है, गिरफ्तारी भी हो सकती है, तो फिर RCP Singh का तो भविष्य अभी अधर में दिखाई दे रहा है।
हाँ। देखिए राजनीति में किसका भविष्य अधर में है ये कहना बहुत जल्दबाजी होगा। अब वैसे तो देखिए तो आईआरसीटीसी का ही घोटाला अभी चल रहा है, भोला यादव अभी तक, अ, मतलब बाहर तो नहीं आए हैं, पूछताछ चल ही रहा है उनसे। तेजस्वी यादव पर भी एक्शन हो सकता है, लालू यादव पर भी एक्शन हो सकता है, एक्शन तो nitish kumar के ऊपर भी हो सकता है, किसी भी नेता के ऊपर एक्शन हो सकता है।
हम्म।
वो भविष्य का बात है, क्या होगा नहीं होगा। लेकिन RCP Singh को डैमेज करने का पूरा प्रयास jdu कर रही है, इसमें कहीं दो राय नहीं है। तभी ना अंठावन प्लॉट का जिक्र हुआ भाई। महाराज 2010 से ही राज्यसभा सांसद हैं, 13 से ही जमीन खरीद रहे हैं, आपको 22 में जब पार्टी से निकलते हैं तब पता चलता है अचानक की बात कि अंठावन प्लॉट खरीद लिए हैं। तो ये तो डैमेज करने का चल ही रहा है जाल। लेकिन 24 में अगर स्थितियां आज के अनुसार रही और RCP Singh भाजपा ज्वाइन करेंगे ही, भाजपा ज्वाइन कोई बट नहीं है। आरसीपी अगर भाजपा ज्वाइन कर लेते हैं तो nitish kumar के खिलाफ चुनाव लड़ेंगे, ये एकदम पक्की बात है, इसमें कहीं बट नहीं। और BJP इनको लड़वाएगी चुनाव, BJP ही लड़वाएगी इनको।
एक और प्रश्न है कि 2010 में आपने चर्चा किया कि मैगजीन के कवर पेपर पर आया था कि Nitish Kumar India Today पर कि अगले प्रधानमंत्री हो सकते हैं।
हाँ, India Today, India Today, हाँ
RCP Singh भी कहते हैं कि उस समय 2010 में लोग इनको सपना दिखाना शुरू कर दिया था प्रधानमंत्री का, और इन्होंने ही विरोध किया था कि हमारी पार्टी उतना नहीं है, हमको बिहार में सुपर सीएम आपको बनना है।
हाँ हाँ बिल्कुल।
फिर से आ, जो अब हो रहा है, अभी भी तेजस अभी भी कहते हैं RCP Singh की सात जन्म में नहीं बन पाएंगे। तो क्या लगता है कि nitish kumar को लगता है कि RCP Singh के रहते, पार्टी में रहते हुए हम प्रधानमंत्री के उम्मीदवार नहीं बन पाए? क्या आप बाहर से उनको रास्ता रोकेंगे क्या? आप अंदर पर तो पहले रोके ही, बाहर से भी रोकेंगे क्या?
देखिए, अंदर में रोके कि नहीं रोके इस पर कैसे हम कुछ टिप्पणी कर पाएंगे। क्या रिलेशन रहा है nitish kumar का और RCP Singh का, ये बात पूरा बिहार जानता है। RCP Singh का पिछले 10-12 साल का कोई भी बयान जो अखबारों में छपा हो या फिर जो इलेक्ट्रॉनिक्स मीडिया में या फिर जो डिजिटल मीडिया में दर्ज हो, आप उठाकर देख लीजिए जहां पे वो कभी भी Nitish Kumar को साहब से नीचे बोले हो।
हम्म। हम्म।
बोलते हैं कि जो वो बोलते हैं वो मैं करता हूं। एक बार भी lalan singh ने तो खिलाफत में बोला है Nitish Kumar के, पब्लिक डोमेन में वो वीडियो है, वो खबरें हैं।
हम्म। हम्म।
Rcp Singh कभी नहीं बोले हैं। तो पहले तो ये बात कहना कि Rcp Singh पार्टी के अंदर रह के डैमेज कर रहे थे, बहुत न्यायोचित नहीं लगता है।
हम्म।
हो सकता है कर रहे हो, हाँ हाँ वो बता रहे हैं।
नहीं, प्रधानमंत्री बनने के सपना को रोक रहे हैं इनको।
हाँ, ये बात भी है कि 2010 में Rcp Singh ने ही इनको समझाया था कि भाई आप बिहार के सुपर सीएम हो सकते हैं, बिहार में आप एक युग पुरुष का छवि जो श्री कृष्ण बाबू का रहा है वो छवि में आप आ सकते हैं, क्योंकि 2005 से 2010 के बीच इसमें कहीं दो राय नहीं है कि बिहार बहुत तेजी से डेवलप किया, बहुत तेजी से डेवलप किया, रोड बन के हर कुछ हुआ बिहार में।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन जब से इनके अगल बगल के लोग, जो हमारे मौजूदा मुख्यमंत्री हैं Nitish Kumar, वो इनको पीएम बनने का सपना, और कहा जाता है, खबरें तो ये भी आती हैं कि उसमें आडवाणी जी का भी सह इनको प्राप्त था।
हम्म।
2009 के Loksabha चुनाव परिणाम के बाद आडवाणी जी का भी इनको सह प्राप्त था। तो आज के समय में Rcp Singh, अब खैर 2010 की बात हुई, 2010 में क्या हुआ नहीं हुआ, लेकिन आज अब जो स्थिति है आरसीपी वर्सेस Nitish Kumar है, बिहार में ये एस्टैब्लिश्ड फैक्ट है, इसमें कहीं दो राय नहीं है, और BJP भी अब खुलकर फील्डिंग करेगी Rcp Singh का।
हम्म। Rcp Singh एक बात बड़ा ही यूज कर रहे हैं आजकल कि Nitish Kumar डाही हैं, ईर्ष्यालु हैं, किसी को आगे बढ़ते हुए नहीं देखना चाहते हैं।
हाँ हाँ।
क्या यही वजह रहा क्या उनको मंत्री पद से हटा दिया गया?
अब भाई ये बात तो वीडियो के शुरुआत में ही हम लोग चर्चा किए इस बात पर कि Rcp Singh बिहार की जनता को समझाने ही निकले हैं, वो BJP का ही काम करने निकले हैं कि बिहार की पब्लिक ये बात समझ पाए कि Nitish Kumar का कैरेक्टर क्या है।
हम्म। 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 हम्म।
हर राजा का एक चरित्र होता है, हर राजा का, जैसे तुगलक का एक चरित्र था कि अचानक फैसला ले लेता था, कभी दिल्ली से दौलताबाद निकल गए, कभी कुछ फैसला ले लिए, कभी कुछ फैसला ले लिए।
हम्म। हम्म।
वो बात पब्लिक कैसे समझी इतिहास के माध्यम से।
हम्म।
लेकिन आज अब वो समय नहीं है। अब Rcp Singh वो इतिहासकार बनने जा रहे हैं जो बिहार की जनता को ये बात समझाएंगे। भाजपा असफल रही है समझाने में, क्योंकि BJP के पास कोई नेता ही नहीं है उस कद का।
हम्म। हम्म।
सुशील मोदी है, हालांकि अब वो राज्यसभा में चले गए, तो Rcp Singh को भाजपा अब उसी काम के लिए यूज करेगी और Rcp Singh को नालंदा लड़ाएगी।
हम्म।
देखिए, बिहार के अगले मुख्यमंत्री Rcp Singh प्रोजेक्ट होंगे कि नहीं होंगे <clears throat> ये बात नहीं कहा जा सकता है, लेकिन ये बात अब शर्तिया तौर पे कहा जा सकता है कि RCP Singh will be the next projected candidate who will contest against Nitish Kumar in 2024 Loksabha election. ये पक्की बात है, वो लड़ेंगे चुनाव।
तो लड़ेंगे चुनाव 2024 के Loksabha में Nitish Kumar के खिलाफ, ये पक्की बात है। सुगबुगाहट भी शुरू हो गई है। तो कहने का मतलब है कि Rcp Singh जो हैं, क्या विभीषण के रोल में आने वाले हैं या खुद जो है Nitish Kumar के पीएम बनने का सपना रोकेंगे, और BJP क्या उनके कंधे पर रखकर जो है गोली चलाना जो कहा जाता है, फायर करना, वो फायर करेगी। और जो काम आरजेडी और BJP पिछले 15-20 सालों में नहीं कर पाई, क्या वो Rcp Singh कर देंगे? इसी पर सब कुछ टिका हुआ है। तो देखने वाली बात है कि हम लोगों ने जो डिस्कशन किया है कि 2024 के चुनाव में नालंदा से Rcp Singh विरोध में होंगे अपने साहब के खिलाफ, Nitish Kumar के खिलाफ, और बड़ा ही दिलचस्प होगा वो मुकाबला। और देखने वाली बात है कि जनता किस पर विश्वास करती है। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।